प्रश्न था गुरुजी Iskcon टेम्पल के में जो अमोघ लीला प्रभु हैं उनकी मैं कथा सुनते रहता हूँ, अच्छा लगता है, ईश्वर भक्ति है, नारायण की भक्ति है, सब कुछ बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन उसमें एक थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट मैं मेरी तरफ से बोलता हूँ, आपकी तरफ उसके लिए मैं
राधे राधे मित्रों, आप लोग देख सकते हो इस वीडियो में कैसे ये व्यक्ति महाराज जी के सामने iskcon वालों के बारे में बोलता है। इस वीडियो में ये व्यक्ति भगवान शिव के बारे में बताता है कि iskcon वाले भगवान शिव को नहीं मानते हैं। देखिए इस वीडियो में कैसे इस व्यक्ति को महाराज जी ने बताया इसके सवालों के सारे जवाब। वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है और इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें कि कैसे महाराज जी ने इसके सारे सवालों के जवाब दिए।
गुरुजी के चरणों में सादर नमन, राधे राधे गुरुजी।
खुश रहिए, खुश रहिए।
गुरुजी मेरा, मैं इंदौर से आया हूँ, नंदबाग कॉलोनी से। आपने एक बार हमारे यहाँ भागवत कथा की थी, तो मैं आपसे मिलना था, आपके दर्शन भी करना चाहता था, क्योंकि सतयुग में ध्रुव और प्रहलाद तो सतयुग में हुए थे, उनको नहीं देख पाया, लेकिन आज आपको देखा तो वो दोनों दिख गए मुझे। <laughs> और गुरुजी कुछ प्रश्न थे, मैं काफ़ी समय से जिज्ञासा में था कि वो आपसे आपका तर्क कुछ जानना चाहता था।
बोलिए।
दो तीन क्वेश्चन पूछ सकता हूँ?
हाँ, चार पूछिए।
प्रश्न था कि गुरुजी Iskcon टेम्पल के में जो अमोघ लीला प्रभु हैं उनकी मैं कथा सुनते रहता हूँ, अच्छा लगता है, ईश्वर भक्ति है, नारायण की भक्ति है, सब कुछ बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन उसमें एक थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट मैं मेरी तरफ से बोलता हूँ, आपकी तरफ उसके लिए मैं जानना चाहता हूँ कि वो हमेशा मतलब उन्होंने कभी भोलेनाथ और माँ भगवती को उन्होंने परब्रह्म ही नहीं कहा है, वो मानते ही नहीं कि वो परब्रह्म है। तो इसमें आप क्या कहते हैं कि वो बोलते हैं भगवान कृष्ण ही परब्रह्म है, वो तो भगवान कृष्ण परब्रह्म है ही, बिल्कुल है, उसमें कोई नहीं है। लेकिन महादेव और माँ भगवती को बोलते हैं जैसे कि सैनिक द्वार पे खड़ा रहता है तो शस्त्र अस्त्र लेकर खड़ा रहता है, ऐसे माँ भगवती अस्त्र शस्त्र लेकर खड़ी थी, वो द्वार पाले। वो स्पष्ट बोलते हैं, कई बार मैंने देखा उसमें, कई बार सुना है कि वो भगवान शिव और माँ जगदम्बा को तो वो परब्रह्म मानते ही नहीं है। इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भगवान शिव ती, तीन शक्तियां हैं, ब्रह्मा, विष्णु और महेश।
जी।
इन तीनों को अलग-अलग मानना सबसे बड़ा पाप है, ठीक है।
बिल्कुल जी।
हरि हरि योर ना भेदा, शास्त्रों में लिखा है, सूक्ति है, हरि और हर, हरि मीन्स भगवान नारायण और हर मतलब हर मतलब हर हर महादेव।
जी। और हर महादेव, महादेव
तो हरि हर योर ना भेदा, इनमें रत्ती भर कोई भेद नहीं है।
नहीं है,
श्रीमन नारायण ही भगवान शिव तीन रूपों में भगवान ने अपने आप को डिवाइड किया।
महादेव है, डिवाइड किया
भगवान नारायण ने तीन शक्तियां प्रकट की, ब्रह्मा, विष्णु, महेश।
ये भागवत जी में लिखा है, जब व्यास जी सुखदेव भगवान ने प्रार्थना की ना, तो उन्होंने भगवान तृतयाय देहिना मंत्र भवाया नुपलक्ष वर्तमने, तो यहाँ तीनों को स्मरण किया है। देखिए भागवत जी में लिखा है, वैष्णवानाम यथा शंभु, इस धरती के सबसे बड़े वैष्णव कोई हैं तो भगवान शंकर हैं।
वैष्णव मा शंकर जी
सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी, जिनके हृदय में सदा भगवान सीताराम बसते हैं वो भगवान शिव हैं।
सहितम नमामि।
गोस्वामी तुलसीदास जी भी कहते हैं कि शिव द्रोही, जो शिव से द्रोह करे तो मम दास कहावा है ना, जो भगवान शंकर से द्रोह करे और मुझसे प्रेम करे तो ना वो मुझे पाएगा ना वो शिव को पाएगा। ऐसा रामचरितमानस में गोस्वामी जी लिख रहे हैं। इसलिए हमें इनके भेद नहीं करना।
नहीं करना जी बिल्कुल
अब इनका समन्वय कैसे करना है वो मैं आपको समझाता हूँ। कई जन्मों तक कोई गणेश जी की पूजा करता है तब वह माता दुर्गा जी की पूजा करने का अधिकार पाता है, ठीक है।
जी।
कई जन्मों तक वो दुर्गा जी की पूजा करता है तब वह भगवान शंकर जी की पूजा का अधिकार पाता है। जैसे कि आठवीं क्लास पढ़ लिया एक साल तक तो नौवीं का अधिकारी हो गया, नौवीं एक साल पढ़ लिया तो दसवीं का अधिकारी हो गया। उसी प्रकार गणेश जी की पूजा से दुर्गा जी के अधिकार मिला, दुर्गा जी की पूजा से भगवान शिव की पूजा का अधिकार मिला, और कई जन्मों तक भगवान की शिव की पूजा कोई कर ले तब वह भगवान श्रीमन नारायण की पूजा का अधिकार प्राप्त कर लेता है।
प्राप्त कर लेता है
तो भगवान श्रीमन नारायण जो शंकर जी हैं, शंकर जी उन्हें उठाकर, जैसे आपने ओम नमः शिवाय का जाप किया तो आप शिवलोक जाएंगे, तो भगवान शिव जी आपको उठा के भगवान श्रीमन नारायण की गोद में रख देंगे।
बेटा
मूल तत्व भगवान शंकर, भगवान श्रीमन नारायण ही है। लेकिन हम शंकर जी के मंदिर जाएं तो ये कहें कि हे भोलेनाथ, हमारे इष्ट के चरणों में हमारी भक्ति बढ़े।
बट जी
और यदि कोई शंकर जी का पुजारी है और वह नारायण के मंदिर में जाए तो वो ये कहे कि हे श्रीमन नारायण, हमारे भोलेनाथ के चरणों में हमारी भक्ति दिनों दिन बढ़े, क्योंकि किसी के इष्ट भगवान शंकर हैं तो किसी के इष्ट भगवान नारायण हैं, तो हैं दोनों एक ही, तत्व एक ही है।
हाँ जी जी
पर इसलिए व्यवस्थाएं बनाई गई हैं ताकि किसी के भी द्वारा आप भगवान से जुड़े रहें।
जी तत्व
तत्व एक ही है, भगवान श्रीमन नारायण। रही दुर्गा जी की बात, तो दुर्गा जी कौन है? दुर्गा जी साक्षात माता लक्ष्मी है। इस धरती पर एक ही देवी है, वो है माता लक्ष्मी।
जी जी
वह लक्ष्मी ही दुर्गा, शारदा, भद्रकाली, महाकाली इत्यादि नामों से जानी गई। वह शक्ति कौन है मूल रूप से? लक्ष्मी। और जितने भी देवता हैं या जो भी कहें, सब मूल तत्व से नारायण हैं। राम जी राम होने के पहले क्या थे? नारायण।
नारायण
कृष्ण कृष्ण होने के पहले क्या थे?
नारायण।
नारायण। तो मूल तत्व नारायण है। नारायण से ही भगवान ब्रह्मा का प्राकट्य हुआ और ब्रह्मा जी से शिव जी का प्राकट्य हुआ, ठीक है।
रुत जी
तो इस आधार पर मूल तत्व की बात करें यदि जड़ की, तो वो जड़ श्रीमन नारायण है। उनके बाद ये सब हैं पूज्य वंदनीय हैं, इनमें भेद नहीं होना चाहिए रत्ती भर। आप जहां हैं, आप ओम नमः शिवाय जप रहे हैं, आप अपनी जगह सही है।
आप सीताराम जप रहे हैं, आप जय श्री कृष्णा जप रहे हैं, आप श्रीमन नारायण जप रहे हैं, आप दुर्गा जी का नाम जप रहे हैं, आप गणेश जी जप रहे हैं, आप हनुमान जी का जप रहे हैं, सब सही हैं अपनी अपनी जगह। नदी में बहुत सारी नाव होती हैं, आप किसी में भी बैठ जाइए पार लग जाएंगी।
जी बिल्कुल।